Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बीजगणितीय प्रश्नों को हल करना सीखेंगे, तो इसीलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं, यदि y धन एक बटे y बराबर सात हो तो y वर्ग धन एक बटे y वर्ग बराबर क्या होगा। ठीक है, आइए इसे सॉल्व करते हैं। ठीक है, क्या दिया गया है यहाँ पर, y धन एक बटे y बराबर सात दिया गया है। तो काय का मान ज्ञात करना है, y वर्ग धन एक बटे y वर्ग का। ठीक है, यहाँ देखिए ये वर्ग के रूप में है और यहाँ पर वर्ग नहीं लगा हुआ है, तो दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं क्योंकि चिन्ह भी समान है। दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो क्या होगा, y धन एक बटे y पूरे का वर्ग बराबर सात का वर्ग हो जाएगा यहाँ। ठीक है, यहाँ देखिए एक सर्वसमिका लगेगी, a धन b पूरे का वर्ग बराबर क्या होता है, a का वर्ग धन b का वर्ग धन टू ए बी। ठीक है, इसी के हिसाब से यहाँ मान प्रतिस्थापित करते हैं तो क्या हो जाएगा, a बराबर क्या हो जाएगा y और b बराबर क्या हो जाएगा एक बटे y। ठीक है, तो यहाँ मान रखते हैं, यहाँ क्या होगा, y वर्ग धन एक बटे y का वर्ग, क्योंकि एक का वर्ग एक ही होता है, धन दो y एक बटे y बराबर सात का वर्ग क्या हो जाएगा, सात सतैया उनचास। देखिए ये y अंश में है और ये हर में है। ठीक है, इस y से y को काट देंगे तो क्या बचेगा यहाँ पर, y वर्ग धन एक बटे y का वर्ग, ठीक है, बराबर धन यहाँ दो बचा है, दो बराबर उनचास। ठीक है, अब देखिए ये इसका मान ज्ञात करना है तो इस दो का यहाँ पक्षांतरण करेंगे। यहाँ देखते हैं y वर्ग धन एक बटे y वर्ग बराबर उनचास ऋण ये वाला इस साइड जाएगा तो ये दो। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, y वर्ग धन एक बटे y वर्ग बराबर उनचास में से दो गया, कितना बचेगा सैंतालीस। ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, यदि x ऋण एक बटे x बराबर पाँच हो तो x धन एक बटे x बराबर क्या होगा। आइए इसे सॉल्व करते हैं।
देखिए यहाँ पर ऋण चिन्ह है और यहाँ धन चिन्ह है, तो क्या करते हैं, एक सर्वसमिका होती है ए धन बी पूरे का वर्ग बराबर ए ऋण बी पूरे का वर्ग धन चार ए बी। ठीक है, देखिए ये सर्वसमिका का मूल रूप नहीं है, ये बनाया हुआ रूप है, तो इसको हल करके देखते हैं क्या ये सही है। तो क्या होता है, इसका विस्तार क्या होता है, ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी बराबर इसका विस्तार क्या होता है, ए का वर्ग धन बी का वर्ग ऋण दो ए बी धन चार ए बी इसमें जोड़ देते हैं। अब देखिए इस चार ए बी में से ये दो ए बी घटेगा तो ये बराबर आ जाएगा। क्या होगा, इस साइड भी ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी, इस पक्ष में भी वही है। अब देखिए मान रखते हैं ए बराबर क्या है, एक्स है, और बी बराबर क्या है, एक बटे एक्स है, तो ये इसमें मान रखते हैं तो क्या हो जाएगा, एक्स धन एक बटे एक्स पूरे का वर्ग बराबर क्या होगा, एक्स ऋण एक बटे एक्स पूरे का वर्ग धन चार एक्स गुणा एक बटे एक्स। अब देखिए ये एक्स जो है वो अंश में है और ये हर में है, तो इससे इसको काट देते हैं। ठीक है, बराबर देखिए अब x ऋण एक बटे एक्स बराबर क्या दिया है, x ऋण एक बटे एक्स बराबर पाँच, तो इस पूरे का मान कितना है, पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच का वर्ग धन यहाँ क्या बचा है, चार। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, पाँचम पच्चीस, पच्चीस धन चार कितना हो जाएगा, उनतीस हो जाएगा ये। ठीक है, ये क्या होगा, किसके बराबर है, x धन एक बटे एक्स के वर्ग के बराबर है। ठीक है, अब देखिए यहाँ से वर्ग हटाते हैं तो इधर करनी आ जाएगी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, x धन एक बटे एक्स बराबर ये वर्ग हटेगा तो ये आ जाएगा करनी उनतीस। ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन को दबा दें। धन्यवाद।